Hello everyone and welcome to learn everything. अगर आप पहली बार मेरे चैनल पर आए हैं तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें, क्योंकि आने वाली वीडियोस में मैं आपको पूरा एनसीईआरटी सिलेबस कराने वाली हूँ।
तो आज के इस वीडियो में हम An Alien Hand का chapter 9 A Tiger In The House को पढ़ेंगे। ये बहुत ही बढ़िया स्टोरी है और इस स्टोरी को लिखा है Ruskin bond ने। इस चैप्टर में हम एक टाइगर के बारे में पढ़ेंगे जिसका नाम टिमोथी होता है। तो चलिए बिना वक्त गवाए हम इस चैप्टर को शुरू करते हैं। इस चैप्टर की शुरुआत में बताया गया है ऑथर के दादाजी को जंगल में एक बाघ का छोटा सा बच्चा मिलता है जिसे वो घर ले आते हैं और जो दादी जी होती हैं वो उसे टिमोथी नाम से बुलाती है और वो उसे एक मानव के बच्चे की तरह ही पालती पोसती है। टिमोथी बहुत ही ज़्यादा खेलकूद करने वाला और शरारती था। घर के सदस्यों के साथ साथ उसके जो साथी थे वो थे टोटो, जो कि एक बंदर था, और दूसरा था एक छोटा सा पिल्ला। अब आगे इस कहानी में बताया गया है जो दादाजी होते हैं उन्हें बाघ का बच्चा कैसे मिलता है। दहरा के नज़दीक तराई के जंगलों में दादाजी को एक बाघ का बच्चा टिमोथी मिला। एक दिन जब दादाजी अपनी पार्टी से कुछ दूरी पर जंगल के रास्ते पर घूम रहे थे तो उन्हें एक बाघ का बच्चा मिला जो कि लगभग 18 इंच लंबा था और वो अपने आप को बरगद के पेड़ की जटिल और उलझी हुई जड़ों के बीच में छिपा रहा था। फिर दादाजी ने उसको उठाया और उसे अपने घर ले आए। जो दादाजी थे वो उस पार्टी के अकेले ऐसे सदस्य थे जिनकी खासियत ये थी कि उनको कभी भी जीवन या मृत्यु का कोई डर नहीं था। उन्हें कभी भी ये डर नहीं था कि किसी भी खेल में वो जिंदा रहेंगे या मर जाएंगे। इसलिए उन्होंने इतनी हिम्मत की कि वो उस बाघ के बच्चे को अपने घर में ले आए। सबसे पहले जो बाघ का बच्चा था, दादी जी ने उसका नाम टिमोथी रखा और उस बाघ के बच्चे को पूरी तरह से दूध ही पिलाया गया। जो उनका रसोईया था महमूद, वो उसे फीडिंग बॉटल से दूध पिलाता था, लेकिन जो दूध था वो उसके लिए बहुत ही ज़्यादा पौष्टिक था और वो उसे पचा नहीं पाता था। इसलिए बाद में उसकी डाइट में कच्चा मांस और मछली के तेल को शामिल कर दिया गया और कुछ समय बाद उसे खाने में कबूतर और खरगोश भी दिया जाने लगा। टिमोथी को दो साथी मिल गए थे और वो कौन-कौन थे? टोटो, जो कि एक बंदर था और वो बहुत ही साहसी था और वो उस बाघ की पूंछ को खींचता रहता था और जब टिमोथी को गुस्सा आ जाता था तो वो बंदर पर्दे पर चढ़ जाता था। और उसके अलावा उसका जो दूसरा साथी था वो था एक मोंगरेल पपी, यानी कि एक कुत्ते का पिल्ला, जो कि दादाजी को सड़क पर मिला था। सबसे पहले जब टिमोथी आया था तो वो उस पपी से बहुत डरता था और जब भी वो उसके नज़दीक आता था तो टिमोथी पीछे की तरफ चला जाता था।
और वो उसे अपने पंजों के साथ घसीटा मारता था और फिर वो उससे कुछ निश्चित दूरी बना लेता था। और आखिरकार टिमोथी ने क्या किया, उसने उसे अपनी पीठ पर चढ़ने और आराम करने की छूट दे दी। टिमोथी को सबसे ज़्यादा मज़ा तब आता था जब कोई उसके साथ खेलता था और वो धीरे-धीरे उसके पास आता था। और इसीलिए जब मैं दादाजी के पास रहने के लिए गया तो मैं उसके साथ भी खेलने लग गया और फिर बाद में मैं बाग का फेवरेट बन गया। और जब भी मैं घर आता था तो वो अपनी चमकती हुई चालाक आंखों से मुझे देखता रहता था और फिर धीरे-धीरे मेरे पास आता था और अचानक से मेरे पैर पर झपट्टा मारता था और अपनी पीठ के बल लेटते हुए बहुत ही खुशी से मेरे एड़ियों को काटने का दिखावा करता था। अब इस समय तक टिमोथी जो था वो रिट्राइवर, जो कि कुत्ते की एक नस्ल है, उसके आकार का ही हो गया था, यानी कि वो आकार में काफ़ी बड़ा हो गया था। और जब मैं उसे घुमाने के लिए बाहर लेकर जाता था तो सड़क पर लोग हमसे दूरी बना लेते थे, पर जब वो अपनी चेन को खींचने लगा तो तब मुझे उसे अपने साथ ले जाने में मुश्किल आने लगी। उसकी सबसे पसंदीदा जगह थी ड्राइंग रूम, क्योंकि वहाँ पर वो लंबे सोफे में बड़े आराम से बैठ जाता था और पूरी शान शौकत के साथ लेटा रहता था। और अगर कोई उसे सोफे से हटाने की कोशिश करता था तो वो घुर्राना शुरू कर देता था। टिमोथी की एक बहुत ही साफ सुथरी आदत थी, वो अपने चेहरे को जैसे बिल्ली पंजों से साफ करती है बिल्कुल वैसे ही वो भी साफ करता था। वो रात के समय रसोई के क्वार्टर में सोता था और जब सुबह हो जाती थी तो वो वहाँ से निकलने के लिए खुश हो जाता था। अब आगे क्या होता है, एक दिन दादी जी ने भविष्यवाणी करते हुए कहा कि एक दिन हम ऐसा पाएंगे कि जो टिमोथी है वो महमूद के बिस्तर पर बैठा होगा और जो रसोईया महमूद होगा हमें उसका कोई भी निशान नहीं दिखेगा सिवाय उसके कपड़े और जूते के। तो यहाँ पे मतलब ये है कि जो दादी जी हैं वो अपनी भविष्यवाणी करते हुए ये बता रही हैं कि एक दिन हम ऐसा देखेंगे जो टिमोथी है वो महमूद के बिस्तर पर बैठा होगा और वहाँ पर रसोईया महमूद का कोई भी निशान नहीं होगा, क्योंकि जो टिमोथी है वो महमूद को खा जाएगा और वहाँ पर महमूद के कपड़े और जूते के सिवाय कोई भी निशान नहीं दिखाई देगा। हालांकि ऐसा कभी हुआ नहीं था, लेकिन जब टिमोथी छः महीने का हुआ तो उसके अंदर बदलाव आना शुरू हो गया था। वो तेज़ी से बढ़ रहा था और जितनी तेज़ी से वो बढ़ रहा था उतना ही वो कम मिलनसार हो रहा था, यानी कि वो अनफ्रेंडली हो रहा था। और जब वो मेरे साथ घूमने के लिए जाता था तो वो मुझसे बचकर निकलने की कोशिश करता था ताकि वो किसी बिल्ली या किसी के पालतू कुत्ते को पकड़ ले। कभी-कभी रात में हमें पोल्ट्री हाउस, जहां पर मुर्गियों को रखा जाता है, वहाँ से अजीब अजीब सी चीखने की आवाज़ें सुनाई देती थी और जब सुबह हम बरामदे में जाते थे तो वहाँ पर पंख ही पंख फैले हुए दिखाई देते थे। अब टिमोथी को ज़्यादा चेन से बांधा जाने लगा और अंत में जब टिमोथी महमूद का ही घर में पीछा करने लगा और उसे दुश्मन की नज़र से देखने लगा, तब दादाजी ने फैसला किया कि अब वो समय आ चुका है कि उसे चिड़ियाघर भेज देना चाहिए। दादाजी ने अपने लिए और टिमोथी के लिए फर्स्ट क्लास कंपार्टमेंट रिजर्व कर लिया ताकि कोई भी उनके साथ उस कंपार्टमेंट को शेयर ना कर सके। फिर दादाजी उसे लखनऊ ले गए जहां पर चिड़ियाघर था और वहां के जो अधिकारी थे वो बहुत खुश हो गए थे क्योंकि उन्हें एक अच्छा खिलाया पिलाया और सभ्य बाघ मिल रहा था। और छः महीने के बाद जब मेरे दादा दादी को अपने रिश्तेदार के पास लखनऊ जाने का मौका मिला, तब दादाजी चिड़ियाघर भी गए थे ये देखने के लिए कि टिमोथी को कैसे पाला जा रहा है। मैं उनके साथ नहीं था, लेकिन जब मैं देहरा वापस आया तो मैंने उसके बारे में सब कुछ सुना और चिड़ियाघर पहुंचने पर दादाजी सीधा उसी पिंजरे की तरफ गए जहां पर टिमोथी को रखा गया था। बाघ वहीं पर था और एक कोने में छिपकर बैठा हुआ था। वो पूरी तरह से बड़ा हो चुका था और उसके शरीर में धारियां भी आ चुकी थी। फिर दादाजी ने उससे कहा, हेलो टिमोथी, और उन्होंने अपनी बाँ को सलाखों के अंदर डाल दिया। फिर बाघ जो है वो सलाखों के पास आ गया और दादाजी के दोनों हाथों को अपने सिर पर फेरने दिया। फिर दादाजी ने बाघ के माथे पर थपथपाया और उसके कानों पर गुदगुदी की और जब भी वो बाघ गुर्राता तो दादाजी उसके मुंह पर हल्के से मारते थे, जो कि उसको चुप कराने का पुराना तरीका था, और उन्होंने वही किया जिस तरह से वो पहले करते थे घर पर। फिर बाघ ने क्या किया, उसने दादाजी के हाथों को चाटना शुरू कर दिया और एकदम से उछलकर पीछे की तरफ चला गया। जब एक तेंदुआ जो कि उसके बगल के पिंजरे में था उसने उसकी तरफ घूर कर देखा। फिर दादाजी ने उस तेंदुए को भगा दिया, लेकिन जो बाघ था वो फिर दोबारा वापस आया और उनके हाथों को चाटने लगा। लेकिन तेंदुआ जो है वो बार-बार सलाखों के पास आ रहा था और हर बार दादाजी उसे भगा रहे थे और वो बिना किसी शोर शराबे के चुपचाप से अपने कोने में जाकर बैठ जा रहा था। इसके बाद बहुत सारे लोग वहाँ पर जमा हो गए थे इस रीयूनियन को देखने के लिए कि कैसे टिमोथी और दादाजी मिल रहे थे आपस में। तभी इसी बीच जो एक चौकीदार था जो वहाँ की देखभाल करता था वो उस भीड़ को हटाता हुआ बाहर निकल कर आया और दादाजी से पूछा, आप क्या कर रहे हो? तो दादाजी ने कहा, मैं टिमोथी से बात कर रहा हूँ। फिर दादाजी ने उससे कहा, जब मैंने छः महीने पहले टिमोथी को चिड़ियाघर पर दिया था तो क्या तुम यहाँ पर नहीं थे? तो चौकीदार ने कहा, मैं यहाँ पर ज़्यादा समय से नहीं हूँ, आप अपनी बातचीत जारी रखिए, लेकिन मैं तो इस बाघ को अपने आप को छूने भी नहीं दे सकता हूँ क्योंकि ये तो बहुत चिड़चिड़े स्वभाव का है। फिर दादाजी उसे सुझाव देते हैं कि तुम इसे किसी दूसरी जगह पर क्यों नहीं रख देते हो, क्योंकि ये जो तेंदुआ है ये इसको डराता रहता है। मैं अभी जाकर जो सुपरिटेंडेंट है उनसे जाकर बात करता हूँ कि इसे दूसरे पिंजरे में क्यों नहीं रखा जा रहा है। अब दादाजी जो चिड़ियाघर था उसके अधिकारी की खोज में चले गए, पर बाद में उन्हें पता चला कि जो अधिकारी है वो तो पहले ही घर चले गया था और इसीलिए वो उस चिड़ियाघर में कुछ देर घूमने फिरने के बाद वो टिमोथी के पिंजरे के पास आए उसे गुड बाय कहने के लिए। अब अंधेरा होना शुरू हो गया था। दादाजी जो हैं टिमोथी के ऊपर हाथ रख रहे थे, उसको प्यार से थपथपा रहे थे। पाँच मिनट तक जो है एक दूसरा चौकीदार उनको देखते रहा। फिर दादाजी को याद आ गया कि अच्छा ये तो वही चौकीदार है, जब मैं टिमोथी को छः महीने पहले यहाँ पर लाया था तब यहाँ पर था। फिर दादाजी उससे कहते हैं, तुम्हें याद है मैं यहाँ पर आया था टिमोथी को लेकर, तो अब तुम टिमोथी को किसी दूसरे पिंजरे में क्यों नहीं डाल देते हो, क्योंकि बगल में जो ये तेंदुआ है ये इसे परेशान करता है। अब जो चौकीदार होता है वो हकलाते हुए बोलता है, पर सर ये आ-, आपका वाला बाघ नहीं है। तो दादाजी कहते हैं, मैं जानता हूँ, मैं जानता हूँ कि अब ये मेरा बाघ नहीं है, पर लेकिन कम से कम मेरा सुझाव तो मान ही सकते हो। फिर चौकीदार कहता है, मैं आपके बाघ को बहुत अच्छे से जानता हूँ और वो जो है दो महीने पहले ही मर चुका है। फिर दादाजी चौंक कर कहते हैं, क्या वो मर चुका है? तो चौकीदार कहता है, हाँ सर, वो निमोनिया की वजह से मर चुका है। फिर चौकीदार आगे बताता है कि इस बाघ को तो केवल पिछले महीने ही पहाड़ियों से पकड़ा गया था और ये बहुत ज़्यादा खतरनाक है। अब दादाजी कुछ भी नहीं कह पाए, वो समझ ही नहीं पा रहे थे कि वो क्या कहे इस बात को सुनकर। और बाघ अभी भी उनकी बाँह को चाट रहा था और उसे उस चीज़ में बहुत मज़ा आ रहा था। फिर इसके बाद दादाजी को पिंजड़े में से अपनी बाँह को बाहर निकालने में काफ़ी ज़्यादा समय लग गया। फिर दादाजी ने बाघ के चेहरे के पास अपना चेहरा लाकर थोड़ा सा गुदगुदाया और बोला, गुड नाइट टिमोथी। और चौकीदार की ओर थोड़ी सी घृणा की नज़र से देखते हुए तेज कदमों से वहां से चले गए। तो इसी के साथ हमारा ये चैप्टर समाप्त होता है। मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो आप इसे लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.